Hello everyone, welcome to ookul, India के सबसे अफोर्डेबल लर्निंग प्लेटफॉर्म में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आइए अपने इस कोर्स को आगे बढ़ाएंगे, that is certificate physical and human geography, GC Leong geography की जो बुक है उसको हम लोग स्टार्ट कर चुके हैं। तीसरे चैप्टर में हम लोग इस बुक के हैं और तीसरे चैप्टर को भी हम लोग पिछले लेक्चर में स्टार्ट कर चुके हैं, that is volcanism and earthquake का जो चैप्टर है। और पहले पार्ट में हमने थोड़ा सा वॉल्केनो के बारे में समझा, ज्वालामुखी के बारे में समझा, कुछ बेसिक इंट्रूसिव लैंडफॉर्म्स जो है उनके बारे में समझा, जैसे कि हमारा लेकोलिथ है, लोपोलिथ है, फैकोलिथ है, बैथोलिथ है, ये समझा। टाइप्स ऑफ लावाज हमने समझे थे, एसिडिक लावा क्या होता है, बेसिक लावा क्या होता है, टाइप्स ऑफ वॉल्केनिक volcanoes हमने समझे थे, एक्टिव वॉल्केनो, डॉर्मेंट वॉल्केनो, ये हमने बात करी थी। आज हम लोग जो है स्पेसिफिकली बात करने वाले हैं कुछ extrusive landforms के बारे में, ठीक है। तो वो चीज़ स्टार्ट करेंगे और उसके लिए आप लोगों को मैं एक चीज़ और भी बताना चाह रहा था कि आज से जो है अब ये जो gc leong की बुक है इसके जो कोर्सेज हैं वो रेगुलरली आप लोगों को मिलेंगे, क्योंकि इससे पहले जो हमारी इंडिया फिजिकल एंड जो हमारी बुक चल रही थी इंडिया पीपल एंड इकोनॉमी की, जो दूसरी क्लास ट्वेल्थ की बुक चल रही थी एनसीईआरटी की, उसका कोर्स जो है वो कंप्लीट हो चुका है। तो अब आप लोगों को हफ्ते के छः के छः दिन जो है मंडे टू सैटरडे ये gc leong का कोर्स सुबह आठ बजे इसी तरीके से मिला करेगा, ठीक है। तो इसका जो फुल कोर्स है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया हुआ है, वहां से जाके आप इसका जो फुल कोर्स है उसमें एनरोल कर सकते हैं। वहां पर आप लोगों को वीडियोस वगैरह मिल रहे हैं, साथ के साथ नोट्स और क्विजेस भी आप लोगों के लिए बहुत जल्द वहां पर प्रोवाइड कराए जाएंगे। सबसे बड़ी बात फायदे की ये है, जो कोर्स है उसकी वैलिडिटी है पाँच साल, ठीक है। ये बात आपको ध्यान रखनी है, कोर्स की वैलिडिटी है पाँच साल। अगर आप आज की डेट में कोर्स परचेस करते हैं, आप अगर इलेवन ट्वेल्थ के बच्चे भी हैं, तब भी आप लोग जो है अपने ग्रेजुएशन कंप्लीट करने तक और जब तक आप UPSC का पेपर अगर देते हैं फाइव इयर्स आज से, आपको इस कोर्स में एनरोलमेंट मिलेगा, ठीक है। एक बार का पेमेंट है और इसमें फिर नोट्स और क्विजेस भी ऐड होते जाएंगे। अभी इसका रेट जो है वो काफ़ी कम है और जैसे जैसे इसमें कंटेंट ऐड होते जाएगा तो इसका रेट जो है वो बढ़ेगा, इसलिए जितना जल्दी हो सके आप लोग इसमें एनरोल कर लीजिए, ठीक है। खुद भी एनरोल आप लोग कर सकते हैं, अपने दोस्तों को भी ये इन्फॉर्मेशन आप लोग को चाहिए इस तरीके कोर्स के बारे में, ताकि सभी लोगों को जो है वो इसका फायदा मिल सके, ठीक है। और बाकी जो लोग चैनल पर नए हैं, अगर उनको भी कंटेंट हेल्पफुल लग रहा है तो वो लोग भी चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, सो that की वीडियोस की नोटिफिकेशंस वगैरह उनसे भी मिस ना हो, ठीक है। और साथ ही जो हमारा ookul का वेब ऐप है उसको भी आप लोग इंस्टॉल कर लीजिए। मैं रोज आपको ये बात भी बता रहा हूँ कि नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका भी लिंक दिया गया है कि किस तरीके से इस वेब ऐप को इंस्टॉल करना है। ये एक नॉर्मल ऐप की तरह ही जो है आपका काम करेगा और वहां पर हम आपको नोटिफिकेशंस वगैरह जो है वो भी दे सकते हैं, ठीक है। तो इसको भी आप लोग कर लीजिए और कोर्स पे अगर जो भी इंटरेस्टेड है वो लोग जितना जल्द से जल्द हो सके नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, वहां से जाके इस कोर्स को एनरोल कर सकते हैं, ठीक है। चलिए फिलहाल स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। देखिए आज हम लोग बात स्टार्ट करने वाले हैं extrusive landforms, ठीक है।
एक्सट्रूसिव का मतलब है लैंडफॉर्म्स ऐसे जो अबव दी सरफेस बनेंगे, ठीक है। हमने इंट्रूसिव लैंडफॉर्म्स की बात करी थी, इंट्रूसिव लैंडफॉर्म्स वो होते हैं जो बिलो द सरफेस बनते हैं, ठीक है। ये लैंडफॉर्म्स जो है ये अबव द सरफेस बनेंगे, ठीक है। Extrusive landforms are determined by the nature and composition of the lava and other ejected materials. Ejected material मतलब वही जो सरफेस के बाहर आ गया है, ठीक। That reach the surface of the earth. The fluid basic lava flowing for long distance produces extensive lava plains and basalt plateaus, ठीक है। किस तरीके से आपका जो लावा प्लेन्स है वो दिखाई देता है, यहां पर आप देख सकते हैं इस फिगर में जो आपको ये दिख रहा है, this is your lava plain, ठीक है। ये पूरा का पूरा क्या है, this is your lava plain, ठीक। ये जो अभी आपको दिख रहा है इस तरीके से। और जो बसाल्ट प्लेट्यू है, यानी कि जो इसके बेसिक लावा से जो प्लेट्यू बन रहा है, that is a basalt plateau, वो ये है, ठीक है। यहां पर जो मैं आपको फिगर में दिखाया, this one is your basalt plateau, ठीक है। आप देख सकते हैं किस तरीके से ये थोड़ा सा एक हाईलैंड का रीजन है, ठीक है ना। यहां पर आप देख पा रहे हैं जो ऊपर का रीजन बना हुआ है, this is your highland region, तो ये this is your basalt plateau, ठीक है। Such as the great lava plains of the Snake Basin of USA, the basalt plateaus are found in many countries. जो इंडिया का जो डेक्कन प्लेट्यू है, ठीक है, यानी कि जो दक्कन का जो पठार है उसका जो नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट है, ठीक है, वो भी हमारा क्या है एक तरीके का ये बसाल्ट प्लेट्यू ही है, ठीक है। और आइसलैंड में भी इस तरीके के प्लेट्यूज वगैरह जो है वो काफी ज्यादा पाए जाते हैं, ठीक है। This is your basically I can say this is your lava plain, ये जो ऊपर मैंने बनाया है दिस इज लावा प्लेन, और ये जो साइड में आपको फिगर में दिखाया जा रहा है this is your basalt plateau, ठीक है, ये this is your basalt plateau. I hope कि इमेजेस देखेंगे आपको तो थोड़ा सा चीजें जो है वो ज्यादा अच्छे से समझ में आएंगी, ठीक। आगे बढ़ते हैं, देखिए ये पूरा का पूरा बुक एक तरीके से आप अगर बुक में देखेंगे तो ये पूरा का पूरा सीक्वेंस बुक के ही साथ चल रहे हैं हम लोग, लेकिन मैंने इस तरीके से थोड़ा बहुत इधर उधर करके इसे लगाया है सो that कि आप लोगों को चीजें जो है वो इमेज के साथ समझाई जा सके, ठीक है ना। तो आई होप कि आप लोगों को इस तरीके से, क्योंकि अदरवाइज ये बुक मैंने देखी है कि काफी ज्यादा बोरिंग सी बुक है, क्योंकि इसमें कुछ ऐसा सच है नहीं, ठीक है, बहुत ही एक ब्लैक एंड व्हाइट सी बुक है और इसमें कुछ ना इमेजेस ढंग की दी हुई है ना कुछ भी चीजें दी गई हैं। तो इसीलिए इस बुक में क्या किया गया है कि कंटेंट पूरा का पूरा वही है, बुक में जो कंटेंट दिया हुआ है लैंग्वेज वगैरह पूरा वही है, टेक्स्ट वही है, लेकिन उसको इमेजेस के साथ थोड़ा सा सप्लीमेंट किया गया है सो that की चीजें जो है वो समझने में थोड़ा सा आप लोगों के लिए आसान हो जाए, ठीक। चलिए आगे देखते हैं। Volcanic cones are most typical of the extrusive features, ठीक है, जो वॉल्केनिक कोन्स बनते हैं वो क्या है, they are most typical of the extrusive features. They highly fluid lavas build up lava domes और shield volcanoes, ठीक है। यहां पर आप देख सकते हैं this is a dome volcano और अ shield vocano, ठीक, with gently rising slopes and broad and flattened tops, ठीक है। जेंटली राइजिंग स्लोप है इनका, आप देख सकते हैं कि स्लोप इसका किस तरीके से है, this is a gently rising slope, ठीक है। यहां पर the volcanoes of Hawaii have the best developed lava domes, ठीक। The spectacular Mauna Loa and Kilauea are so accessible that they have been closely studied, यानी कि यहां पर जा सकते हैं, इनकी स्टडी वगैरह हुई है।
Kilauea has a very steep walled caldera into which the active vent pours red hot lava forming the lava pit of Halemaumau. ठीक, thousands of lava foundations rise and fall in the dazzling pit. ठीक है, इस तरीके से आपका ये दिखाई देता है, that is your dome volcano, या आप कह सकते हैं कि shield vocano. ठीक है, इसके बाद जो अगला आपकी बुक में दिया गया है that is about your ash and cinder cones, the less fluid lava that explodes more violently. देखिए यहां से आपको इनके फीचर्स जो है वो नोट डाउन करने हैं। ठीक है, जैसे यहां पर ऊपर क्या दिया गया है कि इसका जो स्लोप है that is gently rising slope, ठीक, और इसका हाईली फ्लूइड कैरेक्टरिस्टिक है ये, यानी कि इसका जो फ्लूइडिटी है वो काफी ज्यादा है। फ्लूइडिटी का मतलब मैंने आपको बताया था एबिलिटी टू फ्लो, ठीक है, जिसकी एबिलिटी टू फ्लो ज्यादा होगी, यानी कि आप कह सकते हैं जिसकी फ्लूइडिटी ज्यादा होगी वो ज्यादा दूर तक बह सकता है बिफोर दी बिफोर बीइंग सॉलिडिफाइड, यानी कि वो सॉलिडिफाई होने से पहले ज्यादा दूर तक क्या कर सकता है, बह सकता है। तो वहां पर आप समझ सकते हैं कि जो स्लोप्स वगैरह होंगे वो बहुत ज्यादा स्टीप स्लोप नहीं होंगे। ठीक है, स्लोप जो है वो बहुत ज्यादा स्टीप नहीं होंगे। यहां पर हालांकि लिखा हुआ है स्टीप कॉन्वेक्स स्लोप्स, लेकिन यहां पर आप देखेंगे तो स्लोप्स एज कंपेयर टू, अगर आप as compare to other volcanoes की बात करेंगे तो स्लोप्स जो है वो ज्यादा यहां पर हाई नहीं होंगे। ठीक है ना, इस चीज को समझना है। दूसरी बात क्या है कि इसका जो लिखा गया है has a broad and flatten top. ठीक, तो इस तरीके की चीजें जो है वो आपको नोट करनी है कि जो भी इसके फीचर्स वगैरह दिए गए हैं, इसी तरीके से आप लोगों को अपने नोट्स बनाने हैं और इसी तरीके से चीजें जो है वो नोट डाउन करनी है। ठीक है, अब यहां पर क्या दिया गया है कि इसका जो ऐश एंड cinder cones है, this has got a less fluid lava, यानी कि फ्लूइडिटी कम है। फ्लूइडिटी कम है इसका मतलब क्या होगा, इसको समझ सकते हैं आप कि फ्लूइडिटी अगर कम है, यहां से अगर वॉल्केनो आपकी बाहर निकल रही है, लावा बाहर निकल रहा है, तो ये इस तरफ को जाएगा, ठीक है, और यहां से इस तरफ को जाएगा, ठीक है ना। इसको मैं ऐसे अगर कलर से समझाऊं आपको, ये यहां से बाहर आता है, यहां से थोड़ा सा इस तरफ को जाएगा और यहां से इस तरफ को जाएगा। अब इसकी फ्लूइडिटी क्या है, लेस फ्लूइड है, यानी कि ये ज्यादा दूर तक नहीं जा सकता, ठीक है ना, ज्यादा दूर तक नहीं जा सकता है क्योंकि फ्लूइडिटी कम है। तो इसलिए ये छोटे से रीजन में ही, सिर्फ इतने से ही रीजन में जो है ये क्या हो जाएगा, इट विल गेट सॉलिडिफाइड, और सॉलिडिफाइड हो जाएगा, फ्लूइडिटी कम है तो इसका जो स्लोप है दैट विल बी हाई, ठीक है, जो स्लोप होगा that will be steep slope. यही यहां पर लिखा गया है with large central craters and steep slopes. ठीक है, ये सारे के सारे कंसेप्ट हैं, आपको इनको ऐसा याद नहीं रखना है। अगर आप इसका एक करेक्टर याद रखते हैं, जैसे मान लीजिए आपने ऐश एंड cinder cone के केस में याद रख लिया कि it has got less fluidity, तो आप ये स्टीप स्लोप वाला कंसेप्ट जो है अपने आप निकाल सकते हैं, मतलब you can yourself make it out, आपको याद रखने की या रटने की ऐसा जरूरत नहीं है। ठीक है, they are typical of small volcanoes, ये स्मॉल volcanoes होते हैं, occurring in groups and seldom exceeding thousand feet in height, यानी कि इनकी जो हाइट है वो बहुत ज्यादा नहीं है। एग्जाम्पल के तौर पर दिया गया है Mount Nuovo near Naples and Mount Paricutin in Mexico. The lava flows are so viscous that they solidify after a short distance. वही बात लिखी गई है, विस्कस। अब देखिए लेस फ्लूइडिटी क्यों है, क्योंकि ये विस्कस ज्यादा है, ठीक है, तो less fluid is an effect and viscosity is the cause, ठीक है, this is the cause and this is the effect, ठीक है। और इस इफेक्ट का एक इफेक्ट और है, यानी कि आप कह सकते हैं कि विस्कोसिटी ज्यादा है उसकी वजह से लेस फ्लूइड है, और विस्कोसिटी ज्यादा है इसी वजह से ये सॉलिडिफाई भी हो जाता है ओवर अ शॉर्ट डिस्टेंस, ठीक है। ये सारे के सारे जो कंसेप्ट्स हैं वो रिलेटेड है। तो यानी कि अगर आपने इस केस में ये याद रख लिया कि it has got more viscous, ठीक है, आपको सिर्फ और सिर्फ एक कंसेप्ट याद रखना है that about this ash and cinder volcano that it is more viscous. बस विस्कस का मतलब मैंने आप लोगों को पहले भी बताया है, that is ज्यादा गाढ़ा होगा। ये गाढ़े का मतलब क्या है? गाढ़े का मतलब यह है कि ये ज्यादा, इसकी जो फ्लूइडिटी है वो ज्यादा नहीं होगी। जैसे आपको मैं एक एग्जांपल के तौर पर बताऊं, आप एक मतलब ग्लास में या किसी एक बर्तन में, ठीक है, मतलब छोटे से ग्लास में, कहाँ इस वो ग्लास में ले सकते हैं, that is of the कांच के ग्लास में पानी ले लीजिए, और दूसरे में आप सिमिलरली ले लीजिए ग्लिसरीन, ठीक है, एक that is a substance known as glycerine, आप लोग जानते होंगे, ठीक है। तो इन दोनों की फ्लूइडिटी चेक कीजिएगा आप, ठीक है। पानी जो है वो बहुत आसानी से फ्लो कर सकता है, पर ग्लिसरीन जो है वो इतनी आसानी से फ्लो नहीं कर सकता, ठीक है। तो glycerine has got more viscosity as compare to water, ठीक है। विस्कोसिटी क्या होती है ये मैं आपको बताने के लिए चीज यहां से समझा रहा हूं, ये एक बड़ी लेमैन लैंग्वेज में समझा रहा हूं, अदरवाइज मैं इसको टेक्निकल लैंग्वेज में भी आपको समझा सकता हूं कि विस्कोसिटी में किस तरीके से जो शियर फोर्सेज वगैरह का रोल होता है, पर उतना ज्यादा आप लोगों को जानना जरूरी नहीं है, ठीक है। वो एक पूरा का पूरा इंजीनियरिंग कंसेप्ट उसमें आ जाता है, Newton's law of viscosity and all those things, तो आप उसको जानने की जरूरत नहीं है। आप सिर्फ ये समझ के चलिए जो मैं आपको बता रहा हूं कंसेप्ट, आप इसको अपने रियल लाइफ एग्जांपल से, जो मैं आपको ग्लिसरीन और वाटर का एग्जांपल बताया है, उससे रिलेट कीजिए, ठीक है। अगर आप ग्लिसरीन को, अगर आप पानी को कहीं सरफेस पे गिराएंगे तो वो ज्यादा लंबे समय दूरी तक बह सकता है, लेकिन आप सिमिलर जगह पे सिमिलर अमाउंट ऑफ ग्लिसरीन अगर पोर करेंगे तो ग्लिसरीन ज्यादा दूर तक नहीं जाएगा। क्यों? क्योंकि ग्लिसरीन हैज हाई विस्कोसिटी, ठीक है। तो सिमिलरली इस ऐश एंड सिंडर वॉल्केनो के लिए आपको ये ध्यान रखना है कि it has got more viscous, और मोर विस्कस है तो क्या होगा, इसकी फ्लूइडिटी कम होगी, और फ्लूइडिटी कम होगी तो ये छोटे दूरी में ही क्या हो जाएगा, कम डिस्टेंस में ही क्या हो जाएगा, सॉलिडिफाई हो जाएगा। बस इतना याद रखना है। अगर छोटे छोटे आप इस तरह के कंसेप्ट को याद रखते चलेंगे तो आप लोगों के लिए सब्जेक्ट जो है बहुत ही आसान हो जाएगा, ठीक है। और यही मेरा मकसद है कि आप लोगों को सब्जेक्ट जो है समझ में आना चाहिए, रटना कहीं पर भी कुछ भी ऐसी चीज नहीं है, ठीक है। जो चीज रटने वाली है वो तो रटनी पड़ेगी, लेकिन जो चीज समझी जा सकती है उस पर जोर दिया जाए कि उसको समझा जाए, ठीक है। और जबरदस्ती हर चीज को रटना जो है वो सॉल्यूशन नहीं है, ठीक है। और खासकर ज्योग्राफी तो काफी एक कंसेप्चुअल सब्जेक्ट है जिसमें मैं कह सकता हूं ऑलमोस्ट 70 टू 80% कंसेप्ट समझने वाले हैं, सिर्फ 10 से 20% कुछ इस तरीके के फैक्ट्स वगैरह है जो आपको रटने पड़ेंगे, ठीक है। अदरवाइज 80% के आसपास सब्जेक्ट आपका पूरा का पूरा क्या है, कंसेप्चुअल सब्जेक्ट है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। When they are confined in valleys, ठीक है, मतलब जो लावा वगैरह है, when it is confined in the valleys they form lava tongues. देखिए यहां पर कितना बढ़िया एग्जांपल मैंने आपको दिखाया इमेज में, लावा टंग्स आप देख सकते हैं यहां से जो ये लावा इस तरीके से बह रहा है, ये जीप की तरह है, जीप होती है आपकी टंग, आप जीप जब बाहर निकाल के देखिएगा इस तरीके का शेप बनता है, तो this is known as your lava tongue, ठीक है। And lava dammed lakes, lava dammed lakes का मतलब है जो लेक्स वगैरह होते हैं उनमें जब लावा फ्लो करता है तो they become lava dammed lakes when they dam a river valley, ठीक।
जैसे रिवर वैली है, कोई नदी की घाटी होती है ना, जैसे इस तरीके से मान लीजिए रिवर वैलीज है, यहाँ पर नदी बह रही है, तो इसके ऊपर अगर लावा आ जाएगा तो यहाँ पर क्या होगा कि पानी की जगह लावा आ जाएगा, तो that becomes a lava dammed valley, ठीक, very simple. Another minor feature that may associated with the lava obstructions include lava bridges and lava tunnels. Lava bridges मतलब जब लावा एक बड़ा सा रीजन में कवर करके एक ब्रिज टाइप का बना देता है, that is known as lava bridge. और ये जो नीचे मैंने आपको इमेज में दिखाया, this is your lava tunnel, ठीक है। ये आप देख सकते हैं कि जो सब सरफेस है, मतलब अंदर से यहाँ पर पहले पूरा का पूरा सरफेस होगा, मतलब यहाँ पर सब वो कुछ मटेरियल होगा, और बाद में ये पूरा का पूरा मटेरियल क्या हो गया, यहाँ से पूरा का पूरा मटेरियल जो है वो जा चुका है, ठीक है। यहाँ से पूरा का पूरा मटेरियल जो है वो जा चुका है, और ये क्या बन गया है अब, ये इस तरीके से पूरा का पूरा एक होलो सरफेस सा बन गया है, यानी कि एक टनल सी बन गई है, ठीक है। टनल मतलब होता है क्या, टनल का मतलब होता है सुरंग, ठीक है। तो सुरंग सी यहां पर बन गई है, तो this is known as your lava tunnel, ठीक। और यहां पर आप देख सकते हैं कि दोनों एंड में इसके लगभग आपको ओपनिंग सी दिख रही है, उजाला सा दिख रहा है, तो this is your lava tunnel, ठीक है। अच्छा, मैं आपसे एक एग्जांपल, मतलब एक वैसे एक जनरल पूछता हूं कि टनल एंड केव दो चीजें होती हैं, एक होती है सुरंग और दूसरी जो होती है गुफा, ठीक है। टनल is your सुरंग और दूसरा केव होता है गुफा। इन दोनों के बीच में अंतर मुझे आप बताइएगा कि क्या होता है, ठीक है। जनरल टर्म है, रिलेटेड टू, मतलब इससे कुछ ऐसा रिलेटेड नहीं है, लेकिन आप कह सकते हैं कि ज्योग्राफिकल लैंडफॉर्म ही है दोनों के दोनों, टनल्स एंड केव। तो क्या अंतर है ये मुझे आप नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। A volcanic region may be strewn with solid material. Strewn का मतलब होता है मतलब जो चीज बड़े हैफजर्ड वे में फैली हुई हो, ठीक है, रैंडमली डिस्ट्रीब्यूटेड टाइप हो, with solid materials that were hurled from the vent of the volcano. Hurled का मतलब होता है thrown up with great speed, यानी कि काफी ऊंचाई तक जो है वो बहे हो, क्योंकि जिस समय Volcanic Eruption होता है, अगर आप लोगों ने कभी मतलब रियलिटी में तो नहीं देखा होगा I am sure, लेकिन अगर आपने कभी इसका कोई वीडियो वगैरह देखा हो तो वहां पर आप देखा होगा आप लोगों ने, या फिर अगर नहीं देखा तो एक बार जाके मैं कहूंगा कि सर्च करिएगा यूट्यूब पे ही, ठीक है। वहां पर आप जाके देखेंगे तो आप देखेंगे कि किस तरीके से मतलब बड़े धमाके के साथ ये चीजें बाहर निकलती हैं, ठीक है, और बहुत ऊपर तक, काफी हाइट तक, यानी कि कुछ किलोमीटर्स तक या कुछ माइल्स तक जो है चीजें ऊपर आसमान में उठती हैं, ठीक है। और कुछ चीजें तो ऐसी हैं कि वो अर्थ के चक्कर लगाने लग जाती है, मतलब आप कह सकते हैं कि ग्रेविटी से ऊपर निकल जाती है, ठीक है, ऐसा बुक में लिखा गया है, ठीक है। तो ये बात आपको समझनी है कि काफी ऊपर तक जो है वो जा सकती है, तो that is known as hurling, ठीक है। The very fine particles are the volcanic dust which may be shot so high into the sky that it travels round the world several times before it eventually comes to rest, ठीक है। मतलब आप ये समझ सकते हैं कि इतना ऊपर अगर ये जा रहा है तो इसमें एनर्जी कितनी ज्यादा होगी, जो नीचे सरफेस के अंदर एनर्जी बन रही है वो कितनी ज्यादा एनर्जी बन रही होगी ताकि जो मटेरियल है वो सरफेस से निकल के इतने ऊपर तक जा रहे हैं, ठीक है। तो the dust और ash flows falls as black snow and can bury houses and people. The coarser fragmental rocks are collectively called pyroclast and includes cinders और lapilli, scoria, pumice and volcanic bombs, ठीक है। तो इस तरीके के जो छोटे छोटे रॉक्स वगैरह है, ठीक है, जो थोड़ा सा कोर्स है उनको बोला जाता है pyroclast. जैसे यहां पर मैंने आपको दिखाया, this one is your lapilli, ठीक है, ये मैं आपको नाम यहाँ पर लिख देता हूँ, this one is your lapilli, ठीक है। ये सेकंड वन जो है this is your scoria. ये व्हाइट कलर का जो स्टोन होता है this is your pumice stone, ठीक है। ये काफी घर में भी काम आता है, प्यूमिस स्टोन आप लोगों के शायद घर में होता भी होगा, यूज आप लोगों ने किया होगा। व्हाइट कलर का इस तरीके का स्टोन होता है, that is pumice stone and this is your volcanic bomb, ठीक है। थोड़ा सा जो बड़े साइज का पत्थर होता है, इसमें रॉक होता है, that is known as volcanic bomb, ठीक है। ये सारे के सारे आप समझ सकते हैं कि वॉल्केनो के अंदर से निकल रहे हैं और काफी ज्यादा हाइट तक ये जाते हैं, उसके बाद ये गिरते हैं, तो आप समझ सकते हैं कि ये अपने आप में कितना ज्यादा डेंजरस है, ठीक है। अगर आसपास कोई व्यक्ति है वहां पर, तो पहली बात तो यह है कि वो वैसे ही गर्मी इतनी ज्यादा होती है वहां पर, और दूसरी बात यह है कि अगर इस तरीके की चीजें आसमान में उड़ रही हैं, फिर अगर ऊपर से गिर रही है, मान लीजिए आपके सर में इतना बड़ा पत्थर गिर गया तो क्या होगा, आप बचेंगे थोड़ी, ठीक है ना। तो इसलिए काफी ज्यादा नुकसान वगैरह इससे होता है। और अभी आके हम जाके एग्जाम्पल के तौर पे देखेंगे, जो दो तीन एग्जाम्पल के नाम दिए गए हैं वहां पर बुक में ही आप लोगों के, माउंट Vesuvius, माउंट Krakatau, वहां पर लोगों को जो है इससे काफी ज्यादा नुकसान भी पहुंचा है, ठीक है। देखिए फिलहाल अगला देखते हैं, that is your composite volcano के बारे में। The highest and the most common volcanoes have composite cones, ठीक है। इनको स्ट्रेटो volcanoes भी बोला जाता है। The cones are build up by several eruptions of lava, ashes and other volcanic materials from the main conduit. Main conduit मतलब जैसे कि यहां पर आपका ये मैग्मा चैम्बर है और यहां से आपका जो ये ऊपर की तरफ को लाइन जा रही है, this is your main conduit, ठीक है। ये आपका मेन चैनल है। कंडुइट का मतलब होता है एक तरीके से आप कह सकते हैं मेन पाइप, ठीक है, मेन पाइपलाइन जो है वो, ठीक, इसके थ्रू जा रहा है, which leads down a reservoir of magma, यानी कि जो ये मैग्मा रिजर्वायर है यहां से। Each new eruption adds new layers of ashes और lava to the sides of the volcano which grows steadily in heights, ठीक है। जैसे जैसे इसमें वॉल्केनो होता जाएगा, मतलब जो हमारा इरप्शन होता जाएगा, तो एक एक करके लेयर बनती जाएगी। जैसे मान लीजिए एग्जांपल के तौर पे पहली बार में जब इरप्शन हुआ होगा तो मान लीजिए हमारी ये वाली लेयर बनी है, ठीक है। जब दूसरी बार में हुआ है तो फिर हमारी ये वाली लेयर बनी है, फिर तीसरी बार हुआ है तो ये वाली लेयर बनी है। मतलब धीमे धीमे क्या होता जाएगा, जो लेयर्स हैं वो एक एक करके ऐड होती चली जाएंगी, ठीक। From the main conduit subsidiary dikes और pipes which reach the surface as feeders to parasitic cones, ठीक है। यहां से आप देख सकते हैं कि इस तरीके से जो ये है, these are your, ये क्या है, these are your, जो यहां पर ये चीज दी गई है, these are your subsidiary dikes या पाइप्स, ठीक है। जो मेन कंडुइट है उससे जो निकल रहे हैं, they are your subsidiary dikes और पाइप्स, ठीक। And they reach the surface as feeders to the parasitic cones, यानी कि यहां से आप देख सकते हैं ये तो आपका मेन कोन हो गया, वॉल्केनिक कोन जो यहां से मेन निकल रहा है मेन कंडुइट, और साइड में जो आप देख सकते हैं यहां से भी आपका क्या हो रहा है, इरप्शन हो रहा है, ठीक है ना। ये इरप्शन जो हो रहा है this is your parasitic cone, ठीक। Lava escapes through them to the sides of the main cones, ये मेन कोन से तो निकल ही रहा है और साइड में यहां से भी जो है लावा निकल रहा है। Mount Etna in Sicily, Sicily is a place in Italy, ठीक है, has hundreds of such parasitic cones. Another interesting composite volcano is Mount Stromboli, whose frequent eruptions that make the summit glow have earned for it the name Lighthouse of the Mediterranean, ठीक है, इसको बोला जाता है lighthouse of the Mediterranean.
तो आप लोग चाहें तो याद रख सकते हैं, कभी-कभी छोटे मोटे एग्जाम में इस तरीके के टर्म्स पूछ ले जाते हैं कि कौन सी आपका जो माउंटेन है due to the very frequent eruptions of volcano उसको light house of the Mediterranean बोला जाता है, तो ध्यान रखेंगे दैट इज माउंट स्ट्रोम्बोली, ठीक है। Other well known composite volcanoes include Mount Vesuvius, Mount Fuji, Mount Popocatepetl and Mount Chimborazo, ठीक है। ये सारे के सारे आपके क्या है, they are also your composite volcanoes. Composite का मतलब आप नाम से ही समझ सकते हैं, मतलब इसमें एक कोन नहीं होगा, एक तो मेन कोन है और उसके साथ इस तरीके से सब्सिडरी कोन्स भी होंगे, ठीक है। और जिससे क्या जो कहाँ को हमारा निकल रहे हैं बाहर, that is parasitic cones, ठीक है। जो parasitic cones हैं इससे वो बन रहे हैं। बहुत सिंपल है समझने में, ठीक है। और इमेज वगैरह आप देखते हैं तो आप इसको और भी ज्यादा अच्छे से समझ सकते हैं, ठीक है। इसके बाद एक लास्ट यहां पर और दिया हुआ है, that is your caldera cone. देख लेते हैं ये भी क्या है कि during an eruption material from the top of the cone is blown off और collapses into the vent widening the orifice into a large crater, ठीक है। ये जो हमारा ऑरिफिस है, यानी कि जहां से हमारा, अ, मैग्मा बाहर आ रहा है, वो क्या होगा, that will collapse, ठीक है। और वो कोलैप्स होकर क्या हो जाएगा, एक वाइड बन जाएगा, मतलब आप कह सकते हैं कि चौड़ा हो जाएगा ऊपर से जो इसका ये ओपनिंग है, ठीक है। Some volcanoes may have greatly enlarged depressions called calderas which may be several miles across, ठीक है। ये काफी जो बड़ा है, जो सरफेस यहाँ पर बना है इस तरीके से, ये काफी बड़ा भी हो सकता है, ठीक है, माइल्स तक भी हो सकता है। These are the result of violent eruptions accompanied by subsidence of much of the volcano into the magma beneath, ठीक है, कि जो मैग्मा चेंबर से यहाँ से बाहर निकल रहा है, ठीक है, मतलब यहाँ से बाहर निकला, उसके बाद क्या होगा कि वो वापस से अंदर जाके सबसाइड कर जा रहा है, तो इस वजह से जो है इस तरीके की चीजें बनती हैं। और पानी जो है वो इस तरीके के जो क्रेटर्स वगैरह बने हैं उनमें इकट्ठा हो सकता है, उससे हमारा क्रेटर या caldera लेक्स भी बनता है। एग्जाम्पल है लेक टोबा इन सुमात्रा, ठीक है, lake Toba in Sumatra, Sumatra is a island in Indonesia, तो वहां पर इस तरीके का लेक बना हुआ है, that is lake Toba. It is an example of crater और caldera lake, मतलब caldera बना है और उसमें पानी इकट्ठा हो गया तो that becomes your caldera और क्रेटर लेक, ठीक है। चलिए इसके बाद यहां पर आप लोगों की बुक में कुछ मेजर Volcanic Eruptions जो है तीन के नाम और तीन के एग्जाम्पल दिए गए हैं। सबसे पहला है माउंट Vesuvius, दूसरा है माउंट Krakatau और तीसरा है माउंट pelee, ठीक। एक एक करके इनको देखते हैं थोड़ा सा इनके बारे में, और यहाँ पर इमेज भी मैंने आप लोगों के लिए अटैच की है सो that कि आप लोग देख पाए कि ये रियल में कैसे दिखते हैं, ठीक है। सबसे पहला है Mount Vesuvius. Mount Vesuvius standing 4000 feet above the Bay of Naples erupted violently और 24 अगस्त 79 एडी, ठीक है, 79 एडी में यहां पर इरप्शन बहुत जबरदस्त इरप्शन हुआ था, taking the people who lived around it by complete surprise, ठीक है, कि यहां पर जो लोग उस समय रहते थे उनको मतलब काफी ज्यादा सरप्राइज हुआ था क्योंकि ये काफी टाइम के बाद इरप्ट हुआ था। White hot lava flowed from parasitic cones, देखिए parasitic cones आया है, अब जैसे इस तरीके का वर्ड आया parasitic cones, अब आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा कि parasitic cones हमारा एक फीचर है किसका, composite volcano का, ठीक है। जो composite cone volcanoes होती है उनका ये फीचर है, और उसमें क्या है कि जो हमारा मेन कंड्यूट है उसके अलावा साइड से भी क्या निकल रहा है, हमारे जो सब्सिडरी डाइक्स और पाइप्स के थ्रू जो वॉल्केनिक इरप्शन हो रहा है that happens through the parasitic cones, ठीक।
In the midst of a thundering explosion the highly gaseous magma escaped as gigantic luminous clouds, यानी कि ये बादलों की तरह उठा है ऊपर इन कॉलीफ्लावर फॉर्म। कॉलीफ्लावर आपको पता है जो गोभी होती है, ठीक है ना, गोभी जो होती है उसकी तरह से ये बाहर निकला है। And shot up to great heights before it fell to earth as pyroclast and ashes, ठीक है, और काफी ऊंचे हाइट तक इसके जो मटेरियल है वो गया है और उसके बाद फिर ये as a form of pyroclast नीचे आया है जमीन पर। pyroclast का क्या क्या मटेरियल है वो मैंने आपको बता दिया, that is your lapilli, scoria, आपके प्यूमिस और जो वॉल्केनिक बॉम्ब वगैरह है वो, ठीक है। The city of Pompeii located to the south west was buried beneath 20 feet of volcanic ashes. ये देखिए कितनी बुरी स्थिति थी। अभी आपको और हमको पढ़ के उतना ज्यादा नहीं लग रहा, और वैसे भी इंडिया में अगर हम लोग बात करें तो वॉल्केनो का हमें उतना ज्यादा एक्सपीरियंस एज सच नहीं है, ठीक है ना। लेकिन यहां पर आप देख सकते हैं कि लोग जो है वो 20 फीट का वॉल्केनिक ऐश था, उसके नीचे जो पूरी की पूरी शहर था वो दब गया था। Which were later cemented by the torrential downpours of heavy rain that accompanied the violent eruption, ठीक है। हुआ क्या था कि वहां पर पहले इस तरीके का इरप्शन हुआ, उससे 20 फीट की लगभग आप कह सकते हैं कि एशेस की एक लेयर बनी और उसके बाद उसमें बहुत ज्यादा जो है बारिश पड़ी वहां उस रीजन में, टॉरेंशियल डाउनपोर हुआ यानी कि मूसलाधार बारिश हुई, और उससे क्या हुआ कि वो पूरा का पूरा जो एरिया था वो सीमेंटेड हो गया, मतलब परमानेंटली वो पूरा का पूरा सीमेंटेड हो गया, ठीक है। वहां पर काफी ज्यादा जो है इससे नुकसान हुआ है। In a similar way the city of Herculaneum on the west was completely overwhelmed by the mud flow of ashes and cinder almost 50 feet thick. अब समझिए आप 50 फीट 20 फीट कितना ज्यादा है, ठीक है। Washed down by torrential rain from the slopes of Vesuvius, almost the entire population of the two cities was buried alive. अब आप ये समझ सकते हैं कि जो यहाँ की पूरी की पूरी पॉपुलेशन है वो किस तरीके से खत्म हुई होगी और इन लोगों को कितना ज्यादा इसका जो नुकसान है और कितना ज्यादा दर्द झेलना पड़ा होगा, आप समझ सकते हैं। सबसे पहले तो आपके ऊपर जो है 20 फीट ऊंची लेयर ऑफ एशेज है, ठीक है, और वो भी पूरी की पूरी गर्म है, आप उसके नीचे दबे हुए हैं, तो समझ सकते हैं कि वैसे ही आप खत्म हो जाएंगे, वैसे ही कुछ नहीं बचेगा। और दूसरी बात यह कि उसके ऊपर बारिश पड़ी तो पूरा का पूरा सीमेंटेड हो गया, मतलब आप एक तरीके से कह सकते हैं कि लोग दे वर बरीड अलाइव, बिल्कुल सही लिखा गया है, बरीड अलाइव का मतलब है कि वो जिंदा दफन हो गए वहां पर, ठीक है, वो जिंदा दफन हो गए, वो कहीं जा नहीं सकते थे क्योंकि इतना ज्यादा पूरा का पूरा था कि पूरे के पूरे शहर में ये चीज फैली हुई थी और आप कहाँ जा सकते हैं, थोड़ा बहुत तो था भी नहीं, 20 feet 50 feet, it is very, मतलब आज की डेट में अगर हम इसको सोचें भी तो आप कह सकते हैं कि सोचने से ही जो रूह है हमारी वो कांप जाती है, ठीक है ना। 20 फीट की आप समझ सकते हैं कि वॉल्केनिक ऐश आपके ऊपर पड़ी हुई है और उसके बाद वो पूरा का पूरा बारिश पड़ी तो पूरा का पूरा सीमेंटेड हो गया, तो कितना दर्दनाक ये एक इंसिडेंस है, आप इसको खुद समझ सकते हैं, ठीक है। After this minor eruptions occurred from time to time, but the fertility of the solidified volcanic ashes tempted many farmers to begin anew on the slopes of Vesuvius, ठीक है।
कि बाद में थोड़ा बहुत इरप्शंस और भी हुए हैं, लेकिन जो हमारा स्लोप था, यानी कि जो ये Vesuvius माउंटेन का जो स्लोप था, उस पर कुछ जो सॉलिडिफाइड वॉल्केनिक ऐश हुई है उसकी कुछ फर्टिलिटी थोड़ा सा अच्छी थी, तो वहाँ से वहाँ पर कुछ फार्मर्स वगैरह ने जो है खेती वगैरह शुरू कर दी थी। Then came the catastrophic eruption of December 1631। पहले तो 79 एडी में हुआ है, उसके बाद 1631 में दिसंबर में फिर से इरप्शन हुआ है, when an avalanche comprising red hot volcanic debris, pasty lava and highly energized gases ruined 15 towns and killed 4,000 inhabitants. The ashes that descended on the maples were estimated to be a foot thick. Avalanche का मतलब होता है, जैसे आप लोग अगर हिमालय वगैरह की बात करें या जहां पर इस तरीके के स्नो क्लैड माउंटेन्स होते हैं, वहां पर एवलांच का मतलब होता है हिमस्खलन। कि आपने देखा होगा कि बड़े-बड़े जो हिमालयाज के पार्ट हैं, आप कह सकते हैं कि जो स्नो कवर्ड माउंटेन्स है वो पूरे के पूरे टूटते हैं, that is known as avalanche. तो यहां पर एवलांच आया है और वो एवलांच किसका है? वो रेड हॉट वॉल्केनिक डेब्रिस है, यानी कि आप समझ सकते हैं कि उसमें लावा निकल रहा है, वो लावा का एवलांच है, उससे कोई बच भी नहीं सकता, ठीक है, उससे बचने का कोई चांस भी नहीं है, क्योंकि बर्फ में तो एक बार को क्या, अगर आप मतलब मान लीजिए बर्फ का जो मैं बता रहा हूं कि एवलांच, जनरली एवलांच जो वर्ड है वो हम लोग माउंटेन्स के साथ और स्पेशली जो हमारे स्नो कवर्ड माउंटेन्स है उसके साथ रिलेट करते हैं। वहां पर तो क्या है कि थोड़ा बहुत बर्फ अगर गिर रही है, आप उसके अंदर दब रहे हैं, तो आपके थोड़ा बहुत चांसेस हैं कि अगर आपको एक जल्दी अगर सहायता मिल जाए तो आप बच सकते हैं। लेकिन यहाँ पर तो कोई सहायता करने आने का भी किसी का चांस नहीं है, क्योंकि लावा में कोई आ भी नहीं सकता, ठीक है, इतना ज्यादा गर्म है कि सब कुछ जल जाएगा। और दूसरी बात यह है कि इतने गर्म में अगर आप अंदर दबे हुए हैं लावा की, तो बचने का वैसे भी कोई चांस नहीं है, ठीक। इसलिए लिखा गया है कि इसने 15 शहरों को नुकसान पहुंचाया और 4000 लोग जो थे वो मारे गए। और जो इसकी हाइट थी जो वहां से डिसेंड कर रहा था वो लगभग लगभग एक फीट से ऊपर था, ठीक है। इसके बाद अगला है that is your Mount Krakatau, ठीक है, ये भी मैंने आपको यहां पर दिखाया इमेज में, इस तरीके का दिखता है Mount Krakatau. The greatest volcanic explosion known to man is perhaps that of the Mount Krakatau in August 1883, यानी कि आज से बहुत साल हो चुके हैं अब तो खैर, ठीक है। Krakatau कहाँ है? Is a small volcanic island in the Sunda Straits midway between Java and Sumatra. जो इंडोनेशिया में हमारे जावा एंड सुमात्रा के आइलैंड है उनके बीच में जो सुंडा स्ट्रेट है वहां पर लाई करता है ये, ठीक है। ये एक वॉल्केनिक आइलैंड है, द्वीप है। Dense black clouds of ashes shot 20 to 50 miles high. अब देखिए 20 से 50 मील हाई तक इससे जो है वो क्लाउड्स बने हैं। And were brought down as mud by the torrential rain which fell over the adjacent islands, ठीक है। और एडजेसेंट आइलैंड्स के ऊपर फिर क्या हुआ कि बारिश हुई और वो जितना भी डस्ट के फॉर्म में ऊपर उठा था, क्लाउड के फॉर्म में ऊपर उठा था, वो बारिश के द्वारा सारा का सारा नीचे आ गया। So much magma was ejected from the underlying reservoir that two thirds of the island collapsed and disappeared, forming a huge submarine caldera. ठीक है, यहां पर एक caldera फॉर्म हुआ है और वो क्यों हुआ है? क्योंकि इतना ज्यादा मैग्मा इससे निकला था कि अंदर से ये रिजर्वायर जो था इसका पूरा का पूरा खाली हो गया था, ठीक है, और two third of the island जो था वो कोलैप्स कर गया and disappeared forming a huge submarine caldera. Caldera का मतलब मैंने आपको बता दिया किस तरीके से वो पूरा का पूरा एक ऊपर का जो वेंट है वो ज्यादा गहरा हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा, ठीक है।
और जो इसका एक्सप्लोजन था वो आप, मैं बता रहा हूँ कि इंडोनेशिया में हुआ है, जावा सुमात्रा आपके इंडोनेशिया में है, लेकिन इतना बड़ा एक्सप्लोजन था कि इसकी जो आवाज है वो ऑस्ट्रेलिया तक सुनाई दी गई थी, ऑस्ट्रेलिया तक जो कि 3000 माइल्स दूर है, ठीक है। The fine dust that was thrown into the upper part of the atmosphere travelled several times around the world, causing brilliant sunsets and glowing sky in many parts of the globe. अब आप समझ सकते हैं कि जो इसके, क्योंकि इससे बेसिकली ये ब्रिलियंट सनसेट्स और ये ग्लोइंग स्काई कैसे हुआ, क्योंकि इसमें जो फिनोमेना ऑफ हमारे रिफ्लेक्शन वगैरह होते हैं वो पार्टिकल्स इतने ज़्यादा ऊपर चले जाए गए थे कि उससे रिफ्लेक्शन वगैरह हुआ और इस तरीके के फिनोमेना देखने को मिले। जैसे कि आपको पता है कि रेनबो किस तरीके से बनता है, ठीक है, जब हमारी जो पानी की बूंदें होती हैं इन दी एटमॉस्फेयर बारिश के बाद, उसके थ्रू जब सनरेज पास होती है, ठीक है, तो वहां पर उसका कुछ रिफ्लेक्शन होता है और वो पूरी की पूरी जो लाइट है वो एक तरीके से मतलब अलग अलग पार्ट्स में जो है टूट जाती है इन द सेवन कलर्स में, वही उसका उस तरीके से है। तो सिमिलरली इस तरीके के पार्टिकल्स जब ऊपर गए इतने ज़्यादा और काफ़ी लंबे टाइम तक ये घूमते रहे, तो इसकी वजह से कुछ ब्रिलियंट सनसेट्स और ग्लोइंग स्काई जो है वो देखने को मिला है in different parts of the world, ठीक है। Though Krakatau itself was not inhabited and nobody was killed by the lava flows, क्योंकि इस माउंटेन में या जो ये हमारा वॉल्केनिक आइलैंड था यहाँ पर कोई नहीं रहता था, तो इस वजह से इससे तो कोई नहीं मरे थे, लेकिन the vibration set up enormous waves over hundred feet high which drowned thirty six people in the coastal districts of Indonesia. लेकिन इससे क्या हुआ कि Volcanic Eruption ज्यादा था, तो Volcanic Eruption होने की वजह से एक तरीके से आप कह सकते हैं कि काफी मतलब वाइब्रेंट वेव्स पैदा हुई, ठीक है, काफी ज्यादा वाइब्रेशन पैदा हुई और उससे 100 फीट तक की जो वेव्स थी, waves as high as 100 feet, यानी कि जो यहाँ पर, क्योंकि ये आपका क्या था, दिस वाज एन आइलैंड, तो इसके चारों तरफ जो वाटर बॉडी थी वहां पर काफी ज्यादा जो है वो वेव्स जनरेट हुई, और वेव्स जनरेट होने की वजह से आप एक तरीके से कह सकते हैं कि सुनामी का जो टाइप है, यानी कि इसको तो हम कहेंगे कि ये तो बहुत मैसिव सुनामी है, 100 फीट के आसपास की वेव हाई बताई जा रही है, ठीक है। और इससे जो कोस्टल डिस्ट्रिक्ट्स ऑफ इंडोनेशिया है वहां पर लगभग 36,000 लोग जो है वो प्रभावित हुए और वो डूब गए, दे वर ड्राउंड, ठीक। After remaining dormant for almost half a century, dormant का मतलब मैंने आपको बताया था इन स्लीपिंग स्टेट, आप इसको ये नहीं कह सकते कि ये खत्म हो गई है, एक्सटिंक्ट नहीं है, लेकिन डॉर्मेंट है, यानी कि ये अभी हाल के दिनों में एक्टिव नहीं है। तो ये लगभग आधे सेंचुरी तक, यानी कि लगभग 50 साल तक ये डॉर्मेंट मोड में रही है। उसके बाद इसमें फिर से इरप्शन हुआ है 1927 में, pushed up a cinder cone from the submarine floor culminating in a summit of 220 feet high above the sea level by 1952, ठीक है। और इसमें इस तरीके से क्या हुआ है कि cinder cone बना, मैंने आपको cinder cone पीछे बताया क्या है, ठीक है। और cinder cone बना और उससे क्या हुआ है कि 220 फीट हाई का एक, मतलब सी लेवल से इतना का एक ऊपर समिट, एक चोटी सी बन गई है। And this new volcanic island was named Anak Krakatau, meaning the child of Mount Krakatau, ठीक है। क्योंकि 50 साल के बाद हुआ है तो इसको ये बोला गया कि ये जो ओरिजिनल माउंट Krakatau था उसका क्या है, बच्चा है, उसका चाइल्ड है, और इसका नाम लिखा गया है अनक Krakatau, ठीक।
और ये क्या है जो आपका क्योंकि जब उस समय 1883 में जिस समय इरप्शन हुआ था तो उसके बाद तो इसमें से इतना ज्यादा मटेरियल निकला था कि हमने पढ़ा यहाँ पर कि टू थर्ड ऑफ दी जो पूरा का पूरा आइलैंड है वो खत्म हो गया था, मतलब उसमें से इतना मटेरियल बाहर निकल गया था, ठीक है। और बाद में फिर इस तरीके से जब नीचे से इसमें और ज्यादा मटेरियल आया तो फिर इसका जो माउंटेन पीक है, जो समिट है, वो 220 फीट हाई हो गया। तो इसलिए उसको बोला गया कि अब मतलब ये जो माउंटेन है ये दोबारा से फॉर्म हो गया है, तो इसको बोला गया है Anak Krakatau, that is the child of Mount Krakatau, ठीक। चलिए एक लास्ट और दिया गया है आपकी बुक में example, that is your Mount Pelee, ठीक है। The eruption of Mount Pelee of the West Indies in 1902 was the most catastrophic of modern times, यानी कि सबसे ज्यादा भयावह, सबसे ज्यादा खतरनाक था ये। The volcano erupted white hot lava and superheated steam which swept down the slope at an amazing speed as Nuit Ardente, that is glowing avalanche. फिर से वही बात है, ग्लोइंग एवलांच मतलब एवलांच तो है यानी कि पहाड़ का हिस्सा टूट के जा रहा है, माउंटेन का हिस्सा टूट के जा रहा है, लेकिन वो किसके फॉर्म में है, in the form of volcanic debris, ठीक है, इसीलिए वो ग्लो कर रहा था। Saint Pierre, the capital of Martinique, lying on the south of the lava, was completely destroyed within minutes, क्योंकि ऊपर से पूरा का पूरा लावा बह के जाएगा तो नीचे शहर जो उसकी वैली में लाई कर रहा है वहां पर कुछ हो भी नहीं सकता, ठीक है। वो पूरा का पूरा आया और उसको पूरा का पूरा वहां पर उसने पूरे का पूरा शहर को क्या कर दिया, खत्म कर दिया। The entire population of 30,000 except two of them was killed almost instantly. एकदम से सारे के सारे लोग वहां पर मर गए, सिर्फ दो लोग बचे। 30,000 की पूरी जनसंख्या थी जिसमें से सिर्फ दो लोग बचे और उनमें से मैं सिर्फ एक व्यक्ति को ढूंढ पाया हूं, ठीक है। मैंने बहुत ढूंढने की कोशिश करी पर ये इतनी पुरानी बात है कि मुझे इसके I don't know कि इंफॉर्मेशन है कहीं पर या नहीं है, पर मैं एक व्यक्ति को जो ढूंढ पाया हूं जो इन दो में से एक है, that was Lazare Sylbaris. He was an Afro Caribbean person और इस व्यक्ति ने जो है वो ये किस तरह का कोई स्ट्रक्चर था जहां पर इन्होंने अपने को सर्वाइव किया था, and that is why he is known as the the man who lived through the doomsday and the most marvellous man of the world, ठीक है। अगर आप में से कोई एक दूसरा व्यक्ति जो है, क्योंकि यहां पर लिखा गया है एक्सेप्ट टू ऑफ देम, तो टू में से एक तो यही है लजर साइलबेरिस, और अगर आपको दूसरा व्यक्ति मिलता है, ठीक है, वैसे मैं तो कहूंगा ढूंढने की कोशिश मत कीजिएगा क्योंकि it's a very vague thing, आपसे एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा कि दो व्यक्ति कौन थे, लेकिन मैंने ढूंढने की कोशिश करी पर मुझे ये एक ही व्यक्ति मिला है, that is लजर साइलबेरिस। अगर आपको कोई दूसरा व्यक्ति मिलता है, मान लीजिए किसी का होता है कि पढ़ने के टाइम पर एक इंक्यूजिटिव माइंड होता है कि यार नहीं चलो ढूंढते हैं कौन था दूसरा, अगर किसी को मिल जाता है मान लीजिए ऐसी रैंडमली, बहुत ज़्यादा अपना टाइम जबरदस्ती मत खराब कीजिएगा प्लीज़, मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ। अगर किसी को मिल जाता है तो प्लीज़ आप वो मुझे बता सकते हैं, ठीक है, सो that कि अगर कभी भी आप मुझे बताएंगे तो मैं आगे आने वाले लेक्चर्स में उसको आपके नाम के साथ क्रेडिट करके बता दूंगा, लेकिन अपने नाम के क्रेडिट के चक्कर में आप लोग अपना टाइम वेस्ट मत कीजिए, ठीक है। मतलब मैं ऐसे ही बता रहा हूँ, अगर किसी को मान लीजिए कहीं पर ऐसे ही फ्री टाइम में अगर कभी याद आ गया और आपने मोबाइल आप यूज़ कर रहे हैं, इंटरनेट में आपने ढूंढ लिया और आपको अगर ऐसे ही रैंडमली मिल गया कि दूसरा व्यक्ति कौन था लजर साइलबेरिस के साथ जिन्होंने सर्वाइव किया था ये सेंट पियरे का, जो सेंट पियरे में जो Volcanic Eruption हुआ था फ्रॉम दिस माउंट पेली, उसको, ठीक है, अगर मिल जाए तो अच्छी बात है, अगर नहीं मिलता है तो उसको आप मतलब ज़्यादा ढूंढने की कोशिश मत कीजिएगा क्योंकि मैंने अपनी तरफ से काफ़ी एफर्ट किया और मुझे वो चीज़ नहीं मिली, ठीक है। तो इसलिए फिर मैंने उसको छोड़ दिया, मैंने कहा ज़्यादा इस पर टाइम वेस्ट करने का कोई मतलब नहीं है, बिकॉज हम यहाँ पर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से तैयारी करने बैठे हैं और एग्जाम में ये चीज़ नहीं पूछी जाएगी कि वो दो व्यक्ति कौन थे, ठीक है। एक तो बड़े आसानी से मिल गया, तो इनकी यही फोटो जो है वो इस तरीके के पोस्ट कार्ड में वहां पर छपी हुई है और ये मतलब यही फोटो मिल रही है पूरे के पूरे इंटरनेट में, ठीक है। इनका नाम है लजर साइलबेरिस, he was an Afro Caribbean person और ये एक दो में से एक व्यक्ति है जिन्होंने इसको सर्वाइव किया था, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। Even the sea was boiling and all the ships in the harbour were wrecked, मतलब डिस्ट्रॉयड, ठीक है। क्योंकि इतना ज्यादा अगर उसमें Volcanic Eruption होगा, इतना ज्यादा उसमें लावा फ्लो करेगा तो सी तो बॉइल होगा ही होगा, ठीक है। और जितने भी हमारे हार्बर पे जितने भी शिप्स खड़े हुए थे they all were also destroyed, ठीक है। इसके बाद आगे दिया गया कि the ejection of volcanic materials continued for several months, काफी लंबे मतलब काफी महीनों तक जो इस तरीके का इरप्शन वगैरह है वो यहाँ से होता रहा है। Until a volcanic spine rose from the crater almost a thousand feet high by a middle of 1903। तो 1903 के मध्य में लगभग क्या हुआ कि उसके अंदर से एक वर्टिकल स्पाइन जो है, वर्टिकल स्पाइन हम लोगों ने पिछले लेक्चर में देखी थी किस तरीके से एक, एक आप कह सकते हैं कि एक हार्ड मटेरियल जो है वो निकल के आता है बाहर, ठीक है, और वो फ्लो नहीं करता, ठीक है। जो थाउजेंड फीट हाई था लगभग वो 1903 में निकल के आया, ठीक है। The spine was formed by a pasty lava partially solidified in the neck of the volcano and part of the spine however crumbled under continual weathering as well as internal forces, ठीक है। तो वो जो बना था स्पाइन वो उसके बाद धीमे धीमे फिर उसका जो है विदरिंग वगैरह होती गई और इंटरनल फोर्सेस की वजह से भी वो क्रम्बल कर गया, मतलब वो टूट गया। आज की डेट में अगर आप उसको देखेंगे तो वो थाउजेंड फीट हाई एज सच नहीं है। और आज की डेट में अगर आप बात करते हैं तो ये जो फिगर आपको यहाँ पर दिखाई गई है, this is the Mount Pelee. ये फिगर जो इस तरीके से है, ये इस तरीके से ही माउंट पेले आज की डेट में दिखाई दे रहा है, ठीक है। चलिए तो इसको आज इतना ही रखते हैं। इसमें थोड़ा सा हम लोगों को एक आध कंसेप्ट वॉल्केनो से रिलेटेड बात और करनी है और डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वॉल्केनो की हम बात करेंगे, जो पैसिफिक रिंग ऑफ फायर है उसकी बात थोड़ा सा करेंगे और थोड़ा सा पार्ट इस बुक में, इस चैप्टर में earthquake को लेकर दिया गया है। हालांकि earthquake इसमें काफी ज्यादा मैं कहूंगा कि मतलब केवल ऊपर ऊपर से इन लोगों ने ज्यादा पढ़ाया नहीं है earthquake. Earthquake हमने अपनी जो एनसीईआरटी की बुक है, that is your fundamentals of physical geography NCERT class eleventh, उसमें बहुत डिटेल में जो है earthquake डिस्कस किया हुआ है, ठीक है ना। तो उसको मैं दोबारा से यहाँ पर चीजें सारी की सारी जो है डिस्कस नहीं करूंगा बिकॉज क्योंकि हम लोग इस बुक को यहाँ पर कवर कर रहे हैं और वो सारी की सारी चीजें पहले ही डिस्कस की जा चुकी हैं, ठीक है। तो उसको आप वहां से जाके जो भी अगर इच्छुक हो तो उसको आप डिटेल में वहां पर पढ़ सकते हैं। जितना यहाँ पर दिया हुआ है उसको अच्छे से समझाना वो मेरी जिम्मेदारी है, वो मैं अगले लेक्चर में कंप्लीट कर दूंगा, ठीक है। तो अगले लेक्चर में ये जो चैप्टर है आपका कंप्लीट हो जाएगा। और फिर से मैं आप लोगों को बता दूं कि अब ये कोर्स जो है रेगुलर हो गया है, यानी कि मंडे आज है और मंडे से लेकर ये अब सैटरडे तक आपको रोज सुबह इसी तरीके आठ बजे से वीडियो जो है वो मिलेंगे। और इस पहले पार्ट जो है, जो इसका पार्ट वन है इस बुक का, उसमें बारह चैप्टर है, जिसमें से तीसरा जो है वो अगले बार में कंप्लीट हो जाएगा। तो इस तरीके से अगर आप एक्सपेक्ट करके चलते हैं तो ऑलमोस्ट हमारे पास थर्टी फाइव से फोर्टी के आसपास मैक्सिमम वीडियोज या मैक्सिमम लेक्चर होंगे इस पहले पार्ट के, ठीक है। और उसको अगर आप लेके चलें तो हमारे पास लगभग लगभग आप कह सकते हैं कि एक हफ्ते में अगर छह वीडियोस हम दे रहे हैं तो आपको मैक्सिमम डेढ़ हफ्ते के आसपास या सॉरी डेढ़ महीने के आसपास का टाइम लगेगा। तो we expect that this first part to be completed before और अराउंड 15 सितंबर के आसपास तक हम लोग इसको लगभग लगभग कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। क्योंकि कुछ लोगों को ये भी डाउट था कि कब तक चीज़ें कंप्लीट होंगी या जो भी है, तो उसके बाद ये पहला पार्ट जैसे ही कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद जो इस बुक का बाकी बचा हुआ पार्ट है that is your second part जो है, जिसमें मेजर क्लाइमेट और वेजिटेशन को लेकर बात की गई है अराउंड द वर्ल्ड, उसको हम लोग स्टार्ट करेंगे। और वो भी फिर मैक्सिमम, क्योंकि उसमें भी लगभग फिर आपके 12-13 चैप्टर ही हैं, तो वो जल्दी कंप्लीट हो जाएगा। और वो भी लगभग लगभग फिर एक से डेढ़ महीने दो महीने के आसपास आसपास वो भी कंप्लीट हो जाएगा। यानी कि पूरा का पूरा जो ये बुक है, हम इसकी अगर बात करें तो ये आपकी अक्टूबर एंड तक या नवंबर 15 तक ऑलमोस्ट कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। चलिए, तो अगर आप लोगों को लेक्चर पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, अपने कलीग्स के साथ, अपने कोई भी डाउट्स, कोई भी क्वेरीज हो जो जेन्युइन हो, ठीक है। इस तरीके के इंक्लूसिव माइंड लेके भी ज़्यादा नहीं चलना है, क्योंकि ये हमको एग्जाम रिलेटेड अपनी जो फोकस है, अपनी जो एनर्जी है वो एग्जाम रिलेटेड चीज़ों पर लगानी है, ठीक है। रिसर्च करने के लिए पूरी ज़िंदगी पड़ी हुई है, अभी आप लोग उस चीज़ पर ज़्यादा ध्यान दें जो एग्जाम में आ सकता है, ठीक है। जिस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में आए हुए हैं, जिस तरह के कंसेप्ट एग्जाम में पूछे गए हैं या पूछे जा सकते हैं, उन पर आप लोग अपना जो है फोकस ज़्यादा बनाए रखें, ठीक है। चीज़ों को जानने की जो जिज्ञासा है वो अच्छी बात है, लेकिन उसके लिए आप, मैं ये कहूँगा कि ज़्यादा परेशान मत होइएगा और ज़्यादा अपना इन चीज़ों को ढूंढने में और मतलब इंटरनेट वगैरह का ज़्यादा इसमें इस्तेमाल मत कीजिएगा, ज़्यादा waste of energy, waste of internet, सब कुछ इस चीज़ों मत कीजिएगा। हाँ, अगर कोई कंसेप्ट ऐसा है जो एग्जाम रिलेटेड है या पूछा जा सकता है, उसको आप लोग ज़रूर पूछ सकते हैं और वो आपको जो है बिल्कुल जानना ज़रूरी भी है, ताकि आप लोगों का कभी भी एग्जाम में अगर उस तरीके का कोई क्वेश्चन वगैरह आए तो आप उसको सॉल्व कर पाए, ठीक है। बाकी अपना जो अगर कंटेंट रिलेटेड कोई भी आपको डाउट अगर और होता है तो उसके लिए आप हमारा टेलीग्राम का जो ग्रुप है that is ookul G S UPSC, इसको ज्वाइन कर सकते हैं। इसका लिंक जो है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। और अगर लिंक कभी-कभी टेलीग्राम्स के काम नहीं करते हैं तो वहां पर आप इसको टेलीग्राम में जाके ookul G S UPSC discussion forum के नाम से जो ग्रुप है उसको सर्च कर सकते हैं और वहां पर इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। बाकी हमसे ज़्यादा जुड़ने के लिए हमारा Facebook page, Twitter page, LinkedIn का जो हमारा पेज है वो, और हमारा जो इंस्टाग्राम हैंडल है वो आप ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर भी अभी हमारे पास ऐसा वहाँ पर बहुत ज़्यादा ऑडियंस नहीं है, लेकिन जैसे जैसे वहाँ पर ऑडियंस आती जाएगी तो हम लोग वहाँ पर भी चीज़ें आप लोगों के लिए अपडेट करते जाएंगे, ठीक है। सोशल मीडिया का मेन पर्पस यह है कि आप लोगों के लिए कोई भी चीज़ या कोई भी इंफॉर्मेशन है या कोई भी जानकारी है वो छूटनी नहीं चाहिए। सोशल मीडिया का यूज़ इसलिए करा जाता है, ठीक है। तो इसलिए मल्टीपल सोशल मीडिया का अगर आप चैनल को ज्वाइन करके रखते हैं, अगर आपने मान लीजिए कहीं आपका अकाउंट वगैरह नहीं है तो ज़बरदस्ती बनाइएगा मत, ठीक है, क्योंकि उसमें फिर आप लोग टाइम आपका ख़राब हो सकता है। फिलहाल आप लोगों को अपनी एनर्जी को चैनलाइज करके रखना ज़रूरी है, अपने एग्जाम के प्रति अपने फोकस को बनाए रखना ज़रूरी है। अगर आप लोग फेसबुक वगैरह यूज़ करते हैं, इंस्टाग्राम वगैरह यूज़ करते हैं तो ज्वाइन हमारा चैनल जो है वो ज़रूर कर लीजिएगा, वहाँ पर भी जो हमारा प्लेटफॉर्म है, ठीक है। अगर नहीं बनाया हुआ है तो ज़बरदस्ती बना के अपना टाइम वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। टेलीग्राम पे भी आपको ऑलमोस्ट मैं कहूँगा कि जितनी भी इंफॉर्मेशन है वो टेलीग्राम के ग्रुप में मिल जाती है। टेलीग्राम का ग्रुप आप लोग जरूर ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर अगर कुछ डिस्कशन वगैरह का अगर कभी इशू होता है कि कोई चीज़ डिस्कस करनी है या कुछ भी चीज़ पूछना है तो this is the best platform जिसको आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। बाकी जो फुल कोर्स है वो उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, उसको आप लोग जितना जल्दी चाहे परचेस कर सकते हैं। उसकी वैलिडिटी मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया है, पाँच साल की वैलिडिटी है। उसमें अभी आप लोगों को सारे के सारे वीडियोस मिल रहे हैं और नोट्स और क्विजेस भी जो है वो बहुत जल्दी अपडेट वहां पर कर दिए जाएंगे, ठीक है। बाकी अगर कोर्स परचेस करते टाइम आप कोई टेक्निकल क्वेरी अगर फेस करते हैं तो उसके लिए मैं आप लोगों के साथ एक नंबर शेयर करता हूं, that is nine four nine eight zero eight six three eight zero, ठीक है। कभी भी इस नंबर पर अगर आपको कोई भी डाउट होता है, टेक्निकल डाउट आपकी बात कर रहा हूं मैं, जैसे कि मान लीजिए कोर्स परचेस करते टाइम कभी आपका मनी पैसा ट्रांजेक्ट हो जाता है लेकिन आपको कोर्स वगैरह की एक्सेस नहीं मिल पाती है, कभी कुछ टेक्निकल इशू वगैरह की वजह से इस तरीके की बातें हो जाती हैं, तो उसके लिए आप इस नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं व्हाट्सएप के थ्रू। अदरवाइज टेक्निकल अगर आपको कोई कंटेंट रिलेटेड डाउट है तो वो आपको टेलीग्राम के इस ग्रुप में पूछना है, ठीक है। बाकी अगर आप हमसे कोई और बात पूछना चाहते हैं, कुछ और अगर बताना चाहते हैं, ठीक है, मतलब जो आप अगर इस तरीके के जो पब्लिक ग्रुप्स वगैरह है वहां पर अगर बात नहीं शेयर कर सकते, कोई पर्सनल बात अगर आप बताना चाहते हैं, ठीक है, या कुछ आपको इस तरीके का डाउट है, तो वो आप हमारी जो ईमेल आईडी है that is ookul help desk की email ID that is support at the rate ookul dot C O, वहां पर भी पूछ सकते हैं, ठीक है। फिर से मैं आपको एक बार याद दिला दूं, कोर्स अभी रेगुलर हो चुका है, मंडे टू सैटरडे सुबह आठ बजे आप लोगों को इसके वीडियो जो है वो डेली मिलेंगे। और बाकी जो हमारे कोर्सेज चल रहे हैं दैट इज इंडियन पॉलिटी दिन में दो बजे और रात को आठ बजे हमारे दो कोर्सेज चलते हैं, that is your Indian economy Monday to Wednesday and Thursday to Saturday जो है वो हमारा चल रहा है environment by Shankar I S academy की जो बुक है वो, ठीक है। और हिस्ट्री को लेकर भी हम लोग बहुत जल्द प्लान कर रहे हैं, कुछ हिस्ट्री के वीडियोस आप लोगों के सामने बहुत जल्द जो है वो मिलने लग सकते हैं, ठीक है। तो देखते हैं जितना जल्दी होगा उस तरीके को लेके आएंगे। बाकी भी आपके जो सजेशंस है, फीडबैक्स है, वो जरूर हमें देते रहिएगा, उनका भी हम लोग जो है इंप्लीमेंट जरूर करेंगे अगर वो करने लायक उस तरह की बातें होंगी तो, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए अपना बहुत बहुत ध्यान रखिएगा। Please do take care of yourself. Thank you, have a nice day, bye bye.